जी पार्ट टू स्टार्ट हो गया। हाँ जी बन गया। कितने बच्चों ने बनाया है? चार पाँच छः सात आठ दस, काफ़ी काफ़ी बच्चों ने बना लिए। मैं भाई का इंतजार कर रहा हूँ। चलें जी, current liabilities include rent revenue यानी income received in advance amounting to rupees पच्चीस मिलियन। हाँ जी, तो रेंट रेंट इन रेवेन्यू है ना, तो रेंटल इनकम लिख दूं, रेंटल इनकम, इनकम का लेजर है। और क्लोजिंग में क्या कह रहे हैं वो? एडवांस है। एडवांस, एडवांस इनकम तो एसेट होता है ना, एसेट होता है ना, लाइबिलिटी होती है। एडवांस इनकम का मतलब क्या है? कमाया नहीं है, पैसे पहले ले लिए हैं। तो क्लोजिंग में एडवांस कितना? ट्वेंटी फाइव। ठीक है जी। अब बैलेंसिंग नहीं निकालना, पहले सोचना है। क्लोजिंग में एडवांस का मतलब क्या है? कैश आया है कि इनकम को रिकॉर्ड किया हमने? कैश आ गया है, इनकम में हमने कुछ भी रिकॉर्ड नहीं किया, तभी क्लोजिंग में एडवांस है। बोलो, तो इसका मतलब कैश आना चाहिए, पीएनएल नहीं आना चाहिए। इस लेजर में कैश आना चाहिए और पीएनएल नहीं। और इनकम के लेजर में कैश किस तरफ आया करता है? क्रेडिट साइड पर। तो कैश है और इनकम नहीं है, cash PO, profit and loss में इनकम कोई नहीं है, तभी तो क्लोजिंग एडवांस बना। लेकिन हम ये दूसरा जीरो लिखते ही नहीं, ठीक है ना? ये बात समझ आई? अगर इस तरह से नहीं भी चलना सोच कर, तो इस लेजर को जब बैलेंस भी करोगे तो बैलेंस की फिगर आनी किस तरफ है? और इनकम के लेजर में इस तरफ इनकम नहीं होती, कैश होता है। ठीक है, यानी हमने कुछ भी रिकॉर्ड नहीं किया, हमने प्रॉफिट एंड लॉस में कुछ भी रिकॉर्ड नहीं किया, कैश रिसीव कर लिया था, लेकिन चूंकि ये अभी हमने कमाया नहीं है इसलिए उसको लाइबिलिटी बनाया, हमने इसको इनकम में रिकॉर्ड नहीं किया। टैक्स वाले क्या कहते हैं? मुझे लगता है वही कहेंगे जो पहले कहते आ रहे हैं। The related rent revenue is taxed on, O tax वाले कह रहे हैं जब कैश आ गया तो हमें तो टैक्स दे दो ना, हम तो जाएं घर। ठीक है, आपने इनकम नहीं बनाया तो आपका मसला है, आ तो गए ना। ठीक है, इसका मतलब टैक्स वाले इसको टैक्स कब लगा रहे हैं? जब कैश रिसीव हो रहा है। हमने बुक नहीं किया, हमने एक्सपेंस इनकम रिकॉर्ड नहीं किया, हमने पीएनएल में कुछ भी रिकॉर्ड नहीं किया, यानी हमारे प्रॉफिट तक आते आते कुछ भी रिकॉर्डेड नहीं है इस पच्चीस के हिसाब से, पच्चीस की मद में। टैक्स वाले क्या कह रहे हैं? नहीं नहीं, ये पच्चीस आपकी इनकम है, यानी मैंने तो अभी इसके ऊपर टैक्स लेना है। बात समझ आ रही है? तो कैश आ गया, टैक्स वाले कह रहे हैं हम टैक्स बेसिस, टैक्स को लेंगे कैश बेसिस के ऊपर, तो ये तो कैश आ गया है, इसका मतलब हमने प्रॉफिट तक आते आते कुछ भी रिकॉर्ड नहीं किया हुआ।
तो इसलिए कुछ रिवर्स करने की जरूरत नहीं है। टैक्स वाले क्या कह रहे हैं, कैश आया इस पे टैक्स दो, तो ये टैक्स वालों की बात मानते हुए हमें ऐड करना पड़ेगा रेंट रिसीव्ड, रेंट रिसीव्ड जी कितना, 25। तो यही मैं आपको थोड़ी देर पहले कह रहा था कि अगर टैक्स वाले कैश बेसिस पे चल रहे हैं ना, तो वो एक्सपेंस को अलाउ करेंगे जब वो पे हो जाए, और इनकम को टैक्स लगाएंगे जब वो रिसीव हो जाए। उनको एक्सपेंस के रिकॉर्ड होने से या इनकम के रिकॉर्ड होने से कोई लेना देना नहीं है अगर वो कैश बेसिस पे चल रहे हैं। एक्सपेंस को कब अलाउ कर देते हैं, जब पे करें, और इनकम कब रिक-, अ, कब टैक्स लगाते हैं, जब रिसीव करें। वो कहते हैं इनकम्स नहीं रिसीव्ड, ये थोड़ा डिफरेंट थे, यानी हर एक के अंदर पूरा पूरा डाटा नहीं था ना। जो इनकम रिकॉर्ड की थी हमने, रिसीव नहीं हुआ था, उन्होंने कहा इसको निकालो यहां से, हमने नहीं इस पर टैक्स लेना। और जो हमने इनकम रिकॉर्ड नहीं की लेकिन टैक्स रिसीव हो गया, कैश रिसीव होगा, उन्होंने कहा इस पर टैक्स दो, ठीक है। जो एक्सपेंस हमने रिकॉर्ड किया तो उन्होंने कहा नहीं, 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 ये आपको अलाउड नहीं है, कैश पे किया तो बताओ। हमने कहा एक और खर्चा उसका कैश पे, उन्होंने कहा ये अलाउड है, क्योंकि वो किस पे चल रहे हैं, कैश बेसिस पर। कैश पे हुआ allowed as deduction, cash receive हुआ will be taxed, ठीक है। कैश पे कर दिया अलाउड एज डिडक्शन, क्योंकि ये कैश बेसिस पे चल रहे हैं, और कैश रिसीव कर लिया तो ये टैक्सेबल, इनकम एक्सपेंसेस को अलाउ नहीं करते, ठीक है। तो क्या हुआ जी, हमने कोई इनकम रिकॉर्ड नहीं की थी, प्रॉफिट की फिगर तक आते आते हमने कोई इनकम रिकॉर्ड नहीं की हुई थी, इसलिए कुछ भी रिवर्स नहीं करना। हम एक्रूअल बेसिस पे हैं, टैक्स वाले कैश में हैं, तो काउंटिंग वाला रिवर्सल होगा, टैक्स वाला रिकॉर्ड होना है। तो हमने क्या रिकॉर्ड किया इसको रिवर्स करें, कुछ नहीं। टैक्स वाले क्या कह रहे हैं, हैं कैश आ गया, it will be taxed on cash basis, तो कैश तो आ गया है, अगर कैश आ गया तो फिर ऐड करना पड़ेगा, टैक्स देना पड़ेगा 25, ठीक है, डन। चलें आगे, आखिरी मुश्किल वाला case, advance rent, advance rental income, या जो भी लिख लें, रेंटल इनकम इन एडवांस लिख लें, कितना, 25। टैक्स बेस क्या है, जीरो। क्यों, वही वाली बात, किस बेस पे चल रहे हैं ये लोग, कैश बेसिस पे चल रहे हैं चूंकि, तो इनकी दुनिया में पेएबल, रिसीवेबल, प्रीपेड, अनअर्न्ड ये वजूद ही नहीं रखते, चारों आगे, ठीक है। अब डिफरेंस तो आ गया 25 का, लेकिन रूल नंबर 5 आप पहले लिखें फिर मैं लिखवाऊंगा। लिखें, आज लिख लें, कॉन्फिडेंस रखें, लिख लें, इंशाल्लाह आप सही लिखेंगे। सोचें और सोच के लिखें। मैं 30 सेकंड के लिए खामोश हो रहा हूँ, पूरा 1 मिनट के लिए खामोश हो रहा हूँ।
यार जरा असगर को तो मैसेज करके बोला है। और पता है उनको क्या कहना है? उन्हें कहना है कल वाला सीएमए का लेक्चर जो है ना, कल वाला वो अपलोड कराना है यूट्यूब। मुझे उनके आते आते भूल जाना। हाँ जी डन। रूल तो देखेंगे तो एक मिनट पता लग जाएगा, हमने रूल थोड़ा ही देखना है, हम तो इसको लॉजिकली समझते हैं। ये एडवांस अगले साल इनकम बनेगा, इस एडवांस को हम अगले साल इनकम में डालेंगे तो प्रॉफिट में आ जाएगा ना। ये एडवांस अगले साल हम इनकम में डालेंगे, टैक्स वाले कहेंगे हमने इस पे टैक्स नहीं लेना, तो फिर करंट टैक्स की वर्किंग में ये क्या हो जाएगा, माइनस। हमने क्या करना है, फ्यूचर में इसको इनकम बनाना है, हम इसको प्रॉफिट एंड लॉस में एज एन इनकम रिकॉर्ड करेंगे। टैक्स वाले कहेंगे नहीं नहीं हमने इस पे टैक्स नहीं लेना, हम तो इस पे टैक्स ऑलरेडी ले चुके हैं, इस पे अब हमने टैक्स नहीं लेना। लेकिन चूँकि हम प्रॉफिट की फिगर तक आते आते इसको रिकॉर्ड कर चुके होंगे तो हमें क्या करना पड़ेगा, लेस। लिखवाता हूँ अभी, हमें क्या करना पड़ेगा, लेस। तो इसका मतलब ये एक ऐसा डिफरेंस है जो फ्यूचर में डिडक्ट होगा और टैक्सेबल प्रॉफिट को कम करेगा, तो डिडक्टेबल डिफरेंस। अब इसको लिखो, इस एडवांस को हम फ्यूचर में इनकम बनाएँगे, ब्रैकेट में लिखो पीएनएल में डाल देंगे, प्रॉफिट पीएनएल में डालेंगे, ठीक। इस एडवांस को हम फ्यूचर में इनकम बनाएँगे यानी पीएनएल में डालेंगे। हम इस एडवांस को फ्यूचर में इनकम बनाएँगे यानी पीएनएल में डालेंगे, जबकि, जबकि टैक्स वाले इस पर ऑलरेडी टैक्स ले चुके हैं, कैश बेसिस फॉलो कर रहे थे ना, जबकि टैक्स वाले इस पर ऑलरेडी टैक्स ले चुके हैं, इसलिए, इसलिए कहाँ से लिखवाना शुरू किया था? इस एडवांस को हम फ्यूचर में इनकम बनाएंगे यानी पीएनएल में डालेंगे, लेकिन टैक्स वाले इस पर ऑलरेडी टैक्स ले चुके हैं, इसलिए फ्यूचर में, इसलिए फ्यूचर में इस पर टैक्स नहीं लेंगे, इसलिए फ्यूचर में इस पर टैक्स नहीं लेंगे। तो उसके बाद लिखें आप, क्योंकि हम, हम प्रॉफिट तक आते आते इसको ऐड कर चुके हैं तो हमें फ्यूचर में इसको करंट टैक्स की वर्किंग में लेस करना पड़ेगा। हम, क्योंकि हम प्रॉफिट की, क्योंकि मैंने लिखवाया
क्योंकि हम प्रॉफिट तक आते आते इसे लेस कर
फिर दोबारा से पढ़ना पड़ेगा मुझे, इसलिए फ्यूचर में इस पर टैक्स नहीं लेंगे। जुमला सही नहीं रहा मुझे लगता है, मैं इधर से देख के आता हूँ, दोबारा सुने, जहाँ पे रुक गए रुक जाए, ठीक है। इस एडवांस को हम फ्यूचर में इनकम बनाएंगे, लेकिन टैक्स वाले इस पर ऑलरेडी टैक्स ले चुके हैं, इसलिए फ्यूचर में इस पर टैक्स नहीं लेंगे, क्योंकि हम प्रॉफिट में, हम प्रॉ-, हम प्रॉफिट तक आते आते इसको ऐड कर चुके हैं, तो अब हमें करंट टैक्स की वर्किंग में इसको, तो, तो हमें इसको अब नहीं लिखना, तो हमें इसको करंट टैक्स की वर्किंग में, तो हमें इसको करंट टैक्स की वर्किंग में लेस करना पड़ेगा, डिडक्ट करना पड़ेगा, बल्कि डिडक्ट लिखें तो हमें करंट टैक्स की वर्किंग में इसको डिडक्ट करना पड़ेगा, इसलिए ये एक डिडक्टेबल टेम्परेरी डिफरेंस है, इसलिए ये एक डिडक्टेबल टेम्परेरी डिफरेंस है। अब यहाँ पे रूल पड़ा है, एडवांस रेंट लायबिलिटी है, लायबिलिटी कैरिंग अमाउंट ज़्यादा है टैक्स बेस से, तो ये क्या है, डिडक्टेबल टेम्परेरी डिफरेंस, ठीक है। अब ये ज़रा <clears throat> चूँकि ये प्रीपेड और एडवांस वाला थोड़ा सा टेक्निकल है, इसलिए मैंने ज़रा ज़्यादा तफसील लिखवा दी, वरना दो लाइनों में ये भी लिखा जा सकता था, ठीक है। दो लाइनें क्या होती हैं, इस, अ, क्लोजिंग एडवांस को फ्यूचर में हम इनकम बनाएंगे, टैक्स वाले इसको कहेंगे कि जी हमने इस पर टैक्स नहीं लेना, इसलिए इसको as a deduction allow, as a deduction हमने करंट टैक्स वर्किंग में लिखना है, तो डिडक्टेबल। लेकिन मैंने पूरी तफसील इसलिए लिखवाई कि ये ज़रा टेक्निकल होता है, प्री पेमेंट भी और ये, तो पूरी लाइन, पूरी बात क्या लिखवाई कि इस एडवांस को हम फ्यूचर में इनकम बनाएंगे यानी पी एल में रिकॉर्ड करेंगे, लेकिन टैक्स वाले ऑलरेडी इस पर टैक्स ले चुके हैं इस साल में, हम फ्यूचर की बात करें, इस साल में टैक्स ले चुके हैं, फ्यूचर में इस पर टैक्स नहीं लेंगे। अब क्योंकि हम फ्यूचर वाले साल की बात कर रहा हूँ, हम प्रॉफिट की फिगर तक आते आते इसको ऐड कर चुके होंगे, हमने तो इनकम बनाया है ना, ठीक है, तो हमें करंट टैक्स की वर्किंग में इसको क्या करना पड़ेगा, डिडक्ट। तो ये एक डिडक्टेबल टेम्परेरी डिफरेंस है, ठीक है। ये लंबी बात है, बाकी इतनी काफ़ी थी, ये तो समझाने के लिए लिखा। अब शॉर्ट वर्जन क्या बनता है, इस क्लोजिंग एडवांस को फ्यूचर में हम इनकम बनाएंगे, टैक्स वाले कहेंगे हम इस पे ऑलरेडी टैक्स ले चुके हैं, इसलिए आप इस पर टैक्स नहीं लेना, तो करंट टैक्स की वर्किंग में इसको डिडक्ट करना पड़ेगा, तो इसलिए डिडक्टेबल डिफरेंस। तो जुमला इतना सा काफ़ी था, लेकिन ये पूरी बात नहीं समझाता, तो इसलिए मैंने तफसील बता दी। तो पर्चे में अगर एक्सप्लेन करना पड़े तो इतना शॉर्ट वर्जन लिखना है तो आप लिख सकते हैं, लेकिन आप खुद भी लिख सकते हैं, कोई मसला नहीं है, ठीक है ना। क्लोजिंग एडवांस को हम फ्यूचर में इनकम बनाएंगे, टैक्स वाले कहेंगे हम ऑलरेडी टैक्स ले चुके हैं इसलिए करंट टैक्स की वर्किंग में इसको डिडक्ट कर लो, तो इसलिए डिडक्टेबल डिफरेंस। क्लोजिंग एडवांस को हम फ्यूचर में इनकम बनाएंगे, टैक्स वाले कहेंगे इसमें हम ऑलरेडी टैक्स ले चुके, कैश बेसिस पे चल रहे हैं ना, ऑलरेडी हम टैक्स ले चुके, इसलिए इसको करंट टैक्स की वर्किंग में क्या कर लो, डिडक्ट कर लो, इसलिए डिडक्टेबल डिफरेंस। तो ये शॉर्ट वर्जन है, ठीक है, लेकिन पूरी तफसील मैंने समझा दी आपको। अच्छा जी, नेक्स्ट चलें जी, अब अगला भी कर ही दें आप फिर, अब तो आप ही सवाल कर रहे हैं आज, तो जल्दी करें, शाबाश। Current liabilities include accrued salaries expense with a carrying amount of तेरह million. Accrued salary expense, salaries expense है, एक्सपेंस है, एक्रूड तो मतलब पेएबल, पेएबल इस तरफ आएगा क्लोजिंग, है ना। अच्छा सॉरी भूल गया मैं, बताते रहा करो मुझे। क्लोजिंग पेएबल कितना है, हैं? अच्छा तेरह, मैंने कहा पता नहीं तीन हजार बोला है, मैंने ऐसे चार आई। अच्छा जी, अब एक्सपेंस बात वहीं पे अब दोबारा आ गई है, ठीक है ना, ये मुश्किल टफ वाले दोनों सिनेरियोज कर लिए हमने जी। एक्सपेंस क्लोजिंग में क्या कह रहा है जी, पेएबल है। एक्सपेंस के बारे में क्या कह रहा है क्लोजिंग में, पेएबल है। इसका मतलब एक्सपेंस बुक हो गया, कैश पे नहीं हुआ, तो एक्सपेंस पी एन एल वाली फिगर है, कैश नहीं है। एक्सपेंस है, कैश नहीं है। और एक्सपेंस के लेजर में कैश डेबिट साइड पे आता है, कैश नहीं है, एक्सपेंस है, ठीक है। लेकिन शॉर्टकट क्या बताया हुआ है, ये लिखो ही ना, और ये क्या आ जाएगा आपका, यानी आपने एक्सपेंस बुक कर लिया, कहाँ चला गया ये, मैंने बताने से पहले तो एडजस्टमेंट चल रही थी। अच्छा जी, अब टैक्स वाले क्या कहते हैं, ओ wow, the related expense has been deducted for tax purposes, means tax authorities are also using. देखो अभी तक पता क्या हो रहा था, अभी तक पता क्या हो रहा था, अभी तक क्या हो रहा था, मिसाल के तौर पे ये ये हमारा लेजर था और टैक्स वालों का लेजर मैंने ब्लू से बनाना है, जो कि फिर मिटाना है, कभी भी नहीं बनाना आपने ज़िंदगी में, परेशान ही होंगे। वैसे मैं बना रहा हूँ। अगर, अगर हम बनाएं इंश्योरेंस एक्सपेंस टैक्स रूल्स के हिसाब से, तो टैक्स वाले क्या कहते हैं, जो कैश आपको आया है वही आपका खर्चा है। तभी तो उन्होंने ये इंश्योरेंस पेड को एज एन एक्सपेंस अलाउ कर दिया था, और इनकी दुनिया के अंदर कोई प्रीपेड पेबल एग्जिस्ट नहीं करते। अभी तक तो ये चल रहा था, हम एक्रूअल बेसिस पे थे, वो कैश, तो कैश बेसिस का मत बनाना नहीं है, लेकिन अगर बने तो ऐसा बने, ठीक है। हम कह रहे हैं cash prepayment debit cash credit, वो कह रहा है नहीं एक्सपेंस डेबिट कैश क्रेडिट, तो एक्सपेंस डेबिट कैश क्रेडिट और यहां से निकाल के पीएनएल में, इस तरह से होता है, ठीक है ना। अब क्या हुआ, हम कह रहे हैं सैलरी पेएबल है, तो इसका मतलब क्या है, एक्सपेंस बुक कर लें। हमने एक्सपेंस रिकॉर्ड किया, पे नहीं किया, तो हमने एंट्री क्या कर ली, एक्सपेंस डेबिट पेएबल क्रेडिट, ये नजर आ रही है आपको ऊपर, ठीक है जी। अब टैक्स वाले कहते हैं हाँ हाँ ये भी एक्सपेंस, हमारी तरफ से भी ये क्या है, एक्सपेंस है, एज ए डिडक्शन अलाउड है। अब कैश तो पे होगा तो क्रेडिट होगा, अब ये एंट्री में कैश तो क्रेडिट हो नहीं सकता, तो फिर मरते क्या ना करते, अगर ये लेजर बनाए, बनाते नहीं है वैसे कह रहा हूं, अगर लेजर बनाए तो टैक्स वालों का लेजर भी क्या होगा, बिल्कुल वैसे ही, यानी टैक्स वालों का लेजर भी बिल्कुल इस शक्ल का बनेगा, क्योंकि अगर वो भी इसको एक्सपेंस कह रहे हैं और कैश पे नहीं हुआ तो मजबूरी है फिर क्लोजिंग में उनको पेएबल भी रखना पड़ेगा, ठीक है। यानी कि हमारे और टैक्स वालों के दरमियान कोई फर्क नहीं रहा। हम गए, हमने कहा बस करो लड़ाइयाँ यार, ख़त्म करो, बस कर दो, हम एक्रूअल पे आप कैश पे, कभी आओ ना खुशबू लगा के एक्रूअल पे, हमारी ज़िंदगियाँ आसान हो जाएं, हमारी ज़िंदगियाँ आसान हो जाएं। तो उन्होंने मान ली बात, उन्होंने कहा अच्छा चलो ठीक है, सैलरीज के केस में आपका एक्सपेंस है ना, लो हमारा भी एक्सपेंस है, नहीं कैश पे किया ना कोई बात नहीं, मजदूर ले लेंगे आपसे आगे कैश में, पता है, ठीक है। तो सैलरी के केस में आपने एक्सपेंस बुक किया, हमारी तरफ से भी एक्सपेंस है। अब हमने कितना एक्सपेंस बुक किया प्रॉफिट तक आते आते, तेरह। टैक्स वाले भी क्या कह रहे हैं, टैक्स वाले भी क्या कह रहे हैं, the related expense has been deducted for, हमने भी आपको अलाउ किया एज अ डिडक्शन। तो जो हमने किया यहां तक आते आते टैक्स वाले कह रहे हैं हाँ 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 यही करना था, तो करंट टैक्स में क्या करेंगे, फर्क ही नहीं है। यानी अगर टैक्स वाले, आसान काम था ये पहले कर लेते, टैक्स वाले अगर एक्रूअल बेसिस पे आ जाएं तो करंट टैक्स में कोई, कोई चेंज नहीं है, कुछ भी नहीं करना करंट टैक्स की वर्किंग में। करंट टैक्स की वर्किंग में क्यों कुछ नहीं करना, हमने एक्सपेंस बुक किया है, वो कह रहे हैं हाँ एक्सपेंस ही है, तो एक्सपेंस ऐड करके कैश वो वाला चक्कर खत्म, वो वाला चक्कर खत्म। तो अगर टैक्स वाले एक्रूअल बेसिस पे आ जाएं तो करंट टैक्स की वर्किंग में क्या करेंगे, कुछ नहीं। करंट टैक्स की वर्किंग में क्या करेंगे, कुछ नहीं। <clears throat> डेफर्ड टैक्स में आए तो क्या है, सैलरी, सैलरी पेएबल कितनी है जी? तेरह। और अभी अभी आपको बताया, अगर वो इस एक्सपेंस को मान रहे हैं कि एक्सपेंस है, कैश पे नहीं हुआ तो मतलब फिर वो पेएबल को भी मान रहे हैं। तो इसका मतलब टैक्स बेस भी क्या आएगी? तेरह। और डिफरेंस कितना आएगा? सिफर। तो अब नंबर सिक्स पॉइंट यहाँ पे लिखना पड़ेगा। यहाँ पे तो कुछ भी नहीं, सिफर का क्या लिखना, ठीक है? तो लिखो।
अगर ना करें ये अगर ना करें फ़ायदा तो कोई भी नहीं है।
जी? क्या ना करें? बेटा अगर नहीं करोगे तो डिफरेंस आएगा, टेम्परेरी डिफरेंस आएगा, डेफर टैक्स में मसला पड़ जाएगा। ये टेम्परेरी डिफरेंसेस निकल रहे हैं। क्या यहाँ पे कोई डिफरेंस है? डिफरेंस ही नहीं है। यहाँ पे डिफरेंस नहीं है, ठीक है?
तो वो कह रहे हैं स्टेप ही ना करें।
नहीं, ये स्टेप करें, नंबर होते हैं। आप कह रहे हैं कि स्टेप उड़ा दें, नहीं ये करें, ठीक है ना? <clears throat> Number होते हैं, सारी अप्रोच के नंबर होते हैं। बल्कि मैं तो आपको बता रहा हूँ, कई सवाल पास पेपर के आपको दिखाऊँगा जिसमें उसने कहा इस वर्किंग के अंदर हर स्टेप के ऊपर इसको करके दिखाओ, इवन के डेफर टैक्स भी अलग अलग निकाल के दिखाओ हर एक का। तो हर एक को लिखना है आपने, ठीक है? अभी तो एक दो और भी हैं, तो बरकत के लिए वो सारे लिखने हैं। तो नंबर सिक्स लिखो, अगर टैक्स वाले एक्रूअल बेसिस को फॉलो करेंगे तो हमारे और टैक्स वालों के दरमियान कोई फर्क नहीं रहेगा और कैरिंग अमाउंट और टैक्स बेस बराबर आएगी। अगर टैक्स वाले <clears throat> अगर टैक्स वाले एक्रूअल बेसिस को फॉलो करेंगे तो हमारे और टैक्स वालों के दरमियान कोई फर्क नहीं रहेगा। तो कैरिंग अमाउंट और tax base defer tax as on वाली वर्किंग में बराबर आएँगे। तो कैरिंग अमाउंट और tax base D T L slash A वाली वर्किंग में, तो कैरिंग अमाउंट सी ए और tax base T B D T L slash A वाली वर्किंग में बराबर आएँगे, ठीक है? वैसे उसी वर्किंग में मैंने नंबर लगाया था, खैर चलें, उसी वर्किंग से तो नंबर लगा के लिख रहे थे, खैर चलें जी। क्या बोला मैंने? अगर टैक्स वाले एक्रूअल बेसिस पे आ जाएँ, अच्छा पूरा रूल क्या बनेगा? टैक्स वाले अगर एक्रूअल बेसिस पे आ जाएँ तो करंट टैक्स की वर्किंग में कुछ करना नहीं और डेफर टैक्स की वर्किंग में कैरिंग अमाउंट और टैक्स बेस बराबर हो जाएगी, ठीक है? इसलिए तो भाई कह रहे थे कि सिरे से इस एडजस्टमेंट को करें ही ना, नहीं करना ज़रूर है, ठीक है? यहाँ पर इसके मार्क्स होंगे, ये ना ऐसे आसान से मार्क्स भूल जाएं, ले रह जाएं आपके। लेकिन लॉजिकली बात पता लग रही है क्या भाई, डिफरेंस है ही कोई नहीं। डेफर टैक्स किसको, डिस्टॉर्शन को रिमूव करता है, किस वजह से, किस वजह से आने वाली डिस्टॉर्शन को, जो टेम्परेरी डिफरेंसेस की वजह से डिस्टॉर्शन आती है। इसलिए तो परमानेंट डिफरेंस मुसीबत डाल देता था जाकर रिकंसीलिएशन कि परमानेंट डिफरेंसेस को डेफर टैक्स नहीं लेकर चल रहा होता ना। डेफर्ड टैक्स जो है वो सिर्फ टेम्परेरी डिफरेंसेस की डिस्टॉर्शन को रिमूव करता है। तो क्या ये डिफरेंस है? तो लिखोगे यहाँ पे तो गड़बड़ हो जाएगी, फिगर नहीं लिखनी, ठीक है। लेकिन इन दोनों को बराबर करना है, ये रूल पता होना चाहिए। स्टैंडर्ड के अंदर ये लिखी हुई है ना बातें, तो फिर जब वो ये सवाल आपसे लेता है तो वो चाह रहा होता है कि आपको ये पता होना चाहिए, आपको ये पता हो कि अगर टैक्स वाले कैश बेसिस पर हैं तो फिर ये ज़ीरो, और अगर टैक्स वाले भी एक्रूअल बेसिस पे हैं तो कैरिंग अमाउंट और टैक्स बेस बराबर होती है। तो अगर टैक्स वाले कैश बेसिस पे होंगे तो करंट टैक्स में कुछ नहीं करना और डेफर्ड टैक्स के अंदर कैरिंग अमाउंट और टैक्स बेस को बराबर करना है। शॉर्ट वाला रूल ये है, ठीक है। अगर टैक्स वाले एक्रूअल बेसिस पे हैं तो करंट टैक्स की वर्किंग में कुछ नहीं करना और deferred tax liability slash asset as on वाली वर्किंग में कैरिंग अमाउंट और टैक्स बेस बराबर। तीसरी बार और आखिरी बार, अगर टैक्स वाले कैश बेसिस यूज़ करेंगे तो करंट टैक्स की वर्किंग में कुछ नहीं करना, deferred tax liability slash asset as on वाली वर्किंग में कैरिंग अमाउंट और टैक्स बेस बराबर। नहीं समझ आई ये बात? आपके लिए एक और बार, एक और बार, आप बाकी सबके लिए आखिरी बार था, आपके लिए एक और बार। अगर टैक्स वाले कैश बेसिस नहीं एक्रूअल बेसिस फॉलो कर रहे हैं तो उन्होंने आके जफ्फी डाल लिया हमारे साथ, फर्क ही कोई नहीं है। जफ्फी डालते हैं गुस्से तभी खत्म होते हैं ना, लड़ाइयाँ तभी खत्म हुई हैं, ठीक है। जब हम एक्रूअल बेसिस पे थे और टैक्स वाले भी एक्रूअल बेसिस पे आ गए तो करंट टैक्स में कोई कुछ करने की ज़रूरत नहीं है। और डेफर्ड टैक्स के अंदर भी एज ऑन वाली वर्किंग में भी कैरिंग अमाउंट और टैक्स बेस भाई भाई, ठीक है, टैक्स वाले और हम भाई भाई। आगे बढ़े, ये तो आसान काम है, टैक्स वाले एक्रूअल पे आ जाएं तो, तो जिंदगी आसान हो जाती है। मुसीबत इसका मतलब पहले पड़ी हुई थी हमें। अगर इस पूरे सवाल की बात करें तो अगर टैक्स वाले कैश बेसिस पे हों, अब एक जुमले के अंदर सारे एक्रूअल को मैं डालने लगा हूं, लिखना चाहना तो बाद में लिख लेना, ठीक है, फिलहाल मुझे याद करना फिर लिखवा दूंगा। अगर टैक्स वाले एक्रूअल बेसिस पर हैं तो करंट टैक्स में हम इनकम एक्सपेंस को उल्टाते हैं, रिसीट पेमेंट को रिकॉर्ड करते हैं, और डेफर्ड टैक्स में कैरिंग अमाउंट होती है, टैक्स बेस नहीं होती। क्या बोला मैंने? अगर टैक्स वाले एक्रूअल बेसिस को फॉलो करें तो करंट टैक्स की वर्किंग में इनकम एक्सपेंस उल्टा देते हैं, जैसे भी उल्टे, इनकम और तरह उल्टी है, एक्सपेंस और तरह, ठीक है ना, इनकम एक्सपेंस उल्टा देते हैं, रिसीट पेमेंट को रिकॉर्ड करते हैं। और डेफर्ड टैक्स में कैरिंग अमाउंट होती है, टैक्स बेस नहीं होती, ये एक्रूअल बेसिस। और अगर टैक्स वाले कैश बेसिस फॉलो करें तो करंट टैक्स में कुछ नहीं करना, डेफर्ड टैक्स में कैरिंग अमाउंट टैक्स बेस बराबर, खत्म टॉपिक।
लेकिन अभी परमानेंट डिफरेंसेस रहते हैं। जी उल्टा बोला मैंने, कोई बात नहीं, माफ़ कर दो मुझे, आप सीधा कर लो जी। <laughs> ये परमानेंट डिफरेंसेस रहते हैं, रोज सोच के आता हूँ आज एथिक्स शुरू करने हैं जी। मैंने उलट बोला तो सीधा कर लें, यानी कि आप लोगों को ये पता लग गया कि मैंने उल्टा बोला है, बस काम हो गया। वैसे तो मैंने भूल के बोला, लेकिन ऐसे बंदा थोड़ा सा कर सकता है। देखा, मैंने तो चेक करने के लिए किया था आपको, आप लोगों को समझ आ गई इसका मतलब। मैं दोबारा बोल देता हूं अगर कोई बात उलट बोली थी। मैंने बोला अगर टैक्स वाले एक्रूअल बेसिस पे हैं तो करंट टैक्स में इनकम्स एक्सपेंसेस को ऐड करो, कैश को, इनकम एक्सपेंसेस को रिवर्स करो और कैश रिसीट या पेमेंट को रिकॉर्ड करो। ऐड लेस नहीं बोलना क्योंकि दोनों की बात कर रहे हैं ना, इनकम और तरह से रिवर्स होती है, एक्सपेंस और तरह से, ठीक है ना। इसलिए क्या बोला, अगर टैक्स वाले एक्रूअल बेस, अच्छा सॉरी ये बात यहां से गलती थी, ये बताओ ना, अगर टैक्स वाले कैश बेसिस फॉलो कर रहे हैं, सॉरी सॉरी, अगर टैक्स वाले कैश बेसिस फॉलो कर रहे हैं तो करंट टैक्स के अंदर इनकम एक्सपेंस को उल्टा दो और कैश रिसीट पेमेंट को रिकॉर्ड करो, और डेफर्ड टैक्स की वर्किंग के अंदर कैरिंग अमाउंट होगी, टैक्स बेस नहीं होगी, क्योंकि ये कौन सी दुनिया के अंदर रह रहे हैं, कैश बेसिस, कैश बेसिस। अब अगर टैक्स वाले भी हमारे तरह हमारे भाई बने, ठीक है, शहबाज शरीफ की तरह आप हमारे भाई हैं, ठीक है, और अगर वो हमारे साथ हमारी तरह एक्रूअल बेसिस को फॉलो कर लेते हैं तो फिर तो ज़िंदगी आसान है, करंट टैक्स के अंदर कोई चेंज नहीं है, कुछ ऐड लेस नहीं होना, और डेफर्ड टैक्स के अंदर कैरिंग अमाउंट और टैक्स बेस भाई भाइयों की तरह एक जैसी होगी। समझ रहे हैं ना सारे, ठीक है। ट्रेड रिसीवेबल्स है वा कैरिंग अमाउंट ऑफ पचास मिलियन। ट्रेड रिसीवेबल्स पता है क्या होते हैं? डेटर्स। अच्छा डेटर्स ही लिख लेते हैं फिर। इनकी कैरिंग अमाउंट, डेटर्स की कैरिंग अमाउंट एसेट होते हैं ना, क्लोजिंग रिसीवेबल इधर ही आता है कैरी डाउन, कितना पचास। अच्छा अब इस रिसीवेबल का क्या मतलब है? क्या मतलब है कि हमने गुड्स बेच दी होंगी या सर्विसेज रेंडर, यानी सेल्स कमाई कर लिया हमने, सेल्स तभी रिकॉर्ड करते हैं, लेकिन पैसे नहीं आए हुए, इसका मतलब सेल्स होंगी कैश नहीं होगा, तभी ये डेटर है। सिर्फ क्लोजिंग होता है ना। अब आपका फिर जहन में आएगा सर दौरान साल कोई सेल्स नहीं हुई होंगी, और भाई सेल्स भी हुई होंगी, कैश भी आ गया, उसकी लड़ाई नहीं है, लड़ाई तो इसी की है, ठीक है, कि पचास रुपए क्या है रिसीवेबल। आप वही शॉर्टकट लगाओ तो इस तरफ सेल्स ही आती है डेटर के लेजर में, अगर बैलेंसिंग फिगर भी निकाल लो तो कैश कोई नहीं आया, सेल कर दी कैश नहीं आया तो रिसीवेबल, ठीक है। अब अगर तो टैक्स वाले हुए कैश बेसिस पर तो दूरियां हैं, मजबूरियां हैं, इधर रिवर्सल्स हैं इनकम एक्सपेंस के और रिकॉर्डिंग्स हैं कैश रिसीट पेमेंट की, यहाँ पे हमारी कैरिंग अमाउंट्स हैं, टैक्स बेसिस नहीं है, लड़ाइयाँ ही लड़ाइयाँ, दूरियाँ ही दूरियाँ। और अगर टैक्स वालों ने भी आकर कह दिया आज से हम आप भाई भाई, आपने सेल बुक की, आपने इनकम बनाया, हम भी इसको इनकम मानते हैं, टैक्स दे दो आज ही, तो इसका मतलब लड़ाइयाँ ख़त्म।
तो इसका मतलब करंट टैक्स में कुछ नहीं करेंगे और डेफर्ड टैक्स के अंदर जैसे हम वैसे वो, जैसे हम वैसे वो, क्या कहते हैं जी, वही हुआ भाई भाई। The related revenue has been included in taxable profit, has been included in taxable profit मतलब पर्चे में ना ये लाइन है, ये पर्चों से उठाई हुई एडजस्टमेंट्स हैं, डिफरेंट पास पेपर से उठाई हुई एडजस्टमेंट्स हैं, ठीक है ना। तो पर्चे में सिर्फ ये लिखा हुआ है related revenue has been included in taxable profit का मतलब क्या है, हमने इनकम बनाया है, वो भी कह रहे हैं इनकम है, ठीक है ना। आगे आपके आसानी के लिए लिखा हुआ है मींस टैक्स अथॉरिटी यूज एक्रूअल। तो करंट टैक्स में कुछ नहीं करेंगे, डेफर्ड टैक्स में कैरिंग अमाउंट और टैक्स बेस बराबर बराबर, डेटर्स जी पचास और पचास और कोई डिफरेंस नहीं, ठीक है जी। ये हुई सिक्स अब चल पड़ा, ठीक है। रूल क्या है, अगर टैक्स वाले एक्रूअल पे आ जाएं तो carrying amount tax, tax base बराबर हो जाती है और करंट टैक्स में कुछ नहीं करते, जिंदगी आसान हो जाती है बेसिकली। भाई जैसे कह रहे थे कि लिखे ही ना, यहां तक बात कर दी थी कि इस एडजस्टमेंट को सिरे से भाई कहते हैं छोड़ भी दें तो कुछ नहीं होगा, कुछ नहीं होगा, ऐसा ही है जी। अच्छा जी, लो भाई, dividend receivable from subsidiary have a carrying amount of तेईस। डिविडेंड रिसीवेबल, इनकम होती है ना रिसीवेबल, तो बोलो डिविडेंड इनकम का लेजर बनाएं, इनकम और रिसीवेबल है जी कितना है, ट्वेंटी थ्री है। इसका मतलब क्या है, कमा लिया है आ नहीं लिया है, कमा लिया है आ नहीं लिया है, इसीलिए आएबल, कमा लिया है आ नहीं लिया है इसीलिए आएबल, रिसीवेबल मतलब इनकम है कैश नहीं है, इनकम है कैश नहीं है। इनकम के लेजर में कैश क्रेडिट साइड पे आता है, वो कोई नहीं है तो पी एन एल, लेकिन हम बैलेंसिंग में निकालें तो यहीं पहुंचेंगे, नतीजा यही निकलेगा हमारा। अब सिचुएशन वन, टैक्स वाले कहेंगे हम कैश बेसिस फॉलो करते हैं, तो इसका मतलब हमने इनकम रिकॉर्ड किया, वो कहेंगे भाईजान नहीं कैश नहीं आया तो इसको रिवर्स कर दो, कुछ भी टैक्स नहीं लेना। डेफर टैक्स में जाएंगे तो हम कहेंगे कैरिंग अमाउंट तेईस है, वो कहेंगे ये क्या होता है, हमारी दुनिया में ये एग्जिस्ट नहीं करता। केस वन साइड पे। केस टू, अगर टैक्स वाले आए और आकर बोला भाई आप और हम भाई भाई हैं, आपने इनकम बोला तो बोला, हमने भी बोला, अगर ये हो गया तो फिर क्लोजिंग में आन का भी रिसीवेबल हमारा भी, करंट टैक्स में कुछ नहीं होगा, डेफर टैक्स में दोनों बराबर।
ਨਵਾਂ ਹੀ ਚੰਨ ਚੜ੍ਹਨਾ है, क्योंकि ये सारे केस ਤੇ ਹੋ ਗਏ ਨੇ, ਹੁਣ ਤੇ ਕੋਈ ਨਵਾਂ ਚੰਨ ਹੀ ਚੜ੍ਹਨਾ है। ओ the dividends are not taxable, मतलब एग्जेम्प्ट। नॉट टैक्सेबल का मतलब एग्जेम्प्ट है। तो ये 23 जो हम प्रॉफिट तक आते आते ऐड कर चुके हैं, टैक्स वाले कह रहे हैं भाईजान इस पे टैक्स हमने नहीं लेना और कभी नहीं लेना। क्या करें? माइनस, यहां पे तो नहीं छोड़ सकते, हमने इनकम बुक की है, की है या नहीं की है? तो बोलो, हमने इनकम बुक की है, इनकम बुक कर ली है, यहां पर पड़ी है, वो कह रहे हैं नहीं नहीं टैक्स लेना ही नहीं, कभी नहीं लेना, तो माइनस करना पड़ेगा, तो लेस करेंगे। क्या चीज है ये? डिविडेंड इनकम है और ये एग्जेम्प्ट है। ये क्या है? एग्जेम्प्ट है। और अगली बात, ये क्या है? परमानेंट डिफरेंस है। ठीक है जी, कितनी है? 23। यहां तक कोई मसला? यहां तक कोई मसला समझ आता है? लेस कर दिया, ऐड क्या करें? कुछ नहीं होना, कभी भी नहीं, कुछ कभी भी कुछ नहीं ऐड होना। ठीक है, यही करते आ रहे ट्रीटमेंट पहले दिन से। अब बोलो, अच्छा आपके जहनों में दो बातें आएंगी, पहले दिन था तो ये काम क्यों नहीं किया, वहां पे रिसीवेबल नहीं था, पेनल्टी थी, पेबल नहीं थी, अगले सवाल अगली एडजस्टमेंट पेनल्टी आ रही है, तो वो कल इंशाल्लाह फर्क बताऊंगा। जिन सवालों में हमने अभी तक ये परमानेंट डिफरेंसेस आए भी थे ना हमारे, उनके अंदर वो इनकम रिसीवेबल या पेनल्टी पेएबल वाला सीन नहीं बना था, इस वजह से सिर्फ करंट टैक्स के अंदर ये करते थे, इधर कोई लड़ाई नहीं थी। आज इधर भी लड़ाई छिड़ने लगी है। वजह, वजह ये एग्जेम्प्ट इनकम अभी क्या है, रिसीवेबल है। तो यहाँ पे तो बैलेंस शीट आइटम्स आते हैं। खैर छोड़ें, ये इररेलेवेंट बात थी, फिलहाल तो जिस तरतीब पे चल रहे हैं जी। डिविडेंड रिसीवेबल, <clears throat> डिविडेंड रिसीवेबल कितना है? 23। अब मेरा सवाल, क्या मैं यहां पर जीरो कर दूं? क्योंकि टैक्स कॉन्सिक्वेंसेस तो कोई नहीं है ना इसके, कि टैक्स कभी भी नहीं आ, इन्होंने तो कभी भी टैक्स नहीं लेना। लेकिन एक मसला आएगा, ओ करना देना एक मिनट, एक मिनट, एक मसला आएगा। अगर हम इसको जीरो करेंगे तो यहां पर क्या आएगा? 23 का डिफरेंस, जो कि टीडी है। क्या है? टैक्सेबल भी हो सकता है, डिडक्टेबल भी, मैं वो बात नहीं कर रहा। टीडी है, क्या मतलब? टेम्परेरी डिफरेंस है। क्या ये टेम्परेरी डिफरेंस है? ये टीडी है कि पीडी है? ये टीडी है कि पीडी है? अगर मैंने यहां पर जीरो लिख दिया तो ये टीडी बन जाएगा, जबकि ये पीडी है। तो हमने अगर यहां पर इसको पीडी कहना है तो यहां पर, यहां पर 23 लिखना हमारी मजबूरी है, यहां पर जीरो आना जरूरी है। ये 23 लिखना हमारी मजबूरी है, यहां पे जीरो आना जरूरी है, क्योंकि अगर यहां पे जीरो लिख दें ये कहकर कोई टैक्स कॉन्सिक्वेंसेस नहीं है जी, टैक्स वाले तो उसको मानते ही नहीं है, ऐसे ही करते आ रहे हैं ना, टैक्स वाले एक चीज को मानते ही नहीं है, उनकी दुनिया में है ही नहीं, तो जीरो कर दें। तो आपके दिल में आई ये भी तो नहीं मानते, जीरो कर दें। अगर जीरो करेंगे तो टीडी बन जाएगा, ये टीडी बन गया तो गड़बड़ है, क्योंकि ये टीडी नहीं है, ये क्या है, पीडी है। ओके, तो यहां पर हमने करना है 23 और 23 लिखकर यहां पे नंबर 7 लिखो, रेड वाला, यानी कि ये इस तरह का वो नहीं होता खतरा, ये खतरे वाला निशान है, खतरे वाला निशान है। और लिखें ये बात, अगर हम डिफरेंस के कॉलम में जीरो चाहते हैं तो हमें, तो हमें परमानेंट डिफरेंस की टैक्स बेस, तो हमें परमानेंट डिफरेंस की टैक्स बेस कैरिंग अमाउंट के बराबर लेनी पड़ेगी, लाजमी लेनी पड़ेगी। अगर हम, क्या लिखवाया था मैंने, अगर हम डिफरेंस के कॉलम में जीरो चाहते हैं तो परमानेंट डिफरेंस, ये पीडी था ना, तो परमानेंट डिफरेंस, आगे क्या लिखवाया था, ये लिखवाया था, ओ नो, मैं तो दोबारा जरा रिकॉल कर लूं फिर रट्टा अपना। <clears throat> जी ये मैं बोल रहा था, अगर हम डिफरेंस के कॉलम में जीरो चाहते हैं तो परमानेंट डिफरेंस की टैक्स बेस को, तो परमानेंट डिफरेंस की टैक्स बेस को कैरिंग अमाउंट के लाजमी बराबर करना पड़ेगा, लाजमी बराबर करना पड़ेगा। यहां तक लिखें, फिर अगली बात करूं। ये मैंने लिखवा दिया था इतना। अच्छा, अगर हम डिफरेंस के कॉलम में जीरो चाहते हैं, जीरो क्यों चाहते हैं ये अगले जुमले में लिखवाता हूं, ठीक है ना। अगर हम डिफरेंस के कॉलम में जीरो चाहते हैं तो हमें पीडी की टैक्स बेस को लाजमी कैरिंग अमाउंट के बराबर करना पड़ेगा। फुल स्टॉप बाद लिखें। और अगर हम ये ना करें तो अगर, और अगर हम ये ना करें तो एक पीडी आ जाएगा। नहीं, यहां पर कोई पीडी शीडी नहीं है, ये डिफरेंस सारे क्या है, टैक्सेबल, टैक्स, ये क्या है, temporary, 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 temporary. Taxable या डिडक्टेबल तो हो सकते हैं, लेकिन होते कौन से हैं, टेम्परेरी। ये कॉलम ही किस, किसका है, टीडीज का, ठीक है ना। क्या लिखवाने लगा था मैं,
अगर ये ना
और अगर हम ऐसा ना करें, और अगर हम ऐसा नहीं करेंगे, और अगर हम ऐसा नहीं करेंगे तो टीडी, तो एक टीडी आ जाएगा, जबकि ये तो है ही पीडी। और अगर हम ऐसा नहीं करेंगे तो एक टीडी आ जाएगा, जबकि ये तो है ही पीडी।
भाई मेरा कल वाला लेक्चर सीएमए का यूट्यूब पे करवा दें जी, ठीक है, सही है, चलो जिंदगी आसान, वाह वाह, सुभान अल्लाह, माशाअल्लाह। नेक्स्ट पढ़ें, नेक्स्ट क्या है? Current liabilities include accrued fine. Accrued है अल्लाह, यही तो नहीं था, जब जब पेनल्टी देखा ये नहीं देखा, ये पहली बार देखा। खैर फाइन एंड पेनल्टीज की कैरिंग अमाउंट उनतीस है और ये अक्रूड है यानी पेबल है। फाइन पेनल्टी एक्सपेंस होता है, क्या ख्याल है? और बोलो, और फूटो तो। फाइन एंड पेनल्टी, फाइन सिर्फ फाइन लिख दूं, फाइन पेबल, फाइन पेबल। आज मैंने एथिक्स का नाम जरूर लिखना है, जो मर्जी हो जाए, और बेसिक बात भी कर देनी है थोड़ी सी जी। फाइन पेबल, क्लोजिंग कितना पेबल आ रहा है? ओहो सॉरी सॉरी सॉरी, तरतीब ही सारी सर खराब कर दी, अभी तक आप लिख रहे थे एक्सपेंस, तो फाइन is an expense, ठीक है। और ये एक्सपेंस क्या आ रहा है? फाइन या पेनल्टी एक्सपेंस होता है, ये एक्सपेंस क्या आ रहा है? पेबल है। क्लोजिंग पेबल कितना है जी? 29। इसका मतलब खर्चा हो गया है, यानी जुर्माना हो गया है, यानी कि नोटिस आ गया है, अभी हमने पे नहीं किया, ठीक है। वायलेशन होने पर ही नोटिस आता है ना, तो एक्सपेंस तो बुक कर लिया हुआ है, तभी तो पेबल आ रहा है। एक्सपेंस बुक किया, पे नहीं हुआ तो पेबल। तो एक्सपेंस के लेजर में कैश कुछ नहीं है, एक्सपेंस है, और ये बैलेंसिंग से भी इस तरफ ही आता है। एक्सपेंस के लेजर में इस तरफ एक्सपेंस की फिगर आती है, पीएनएल की फिगर आती है। ओके, अब टैक्स वाले क्या कहते हैं, हमें पहले ही पता लग गया, ये तो होता ही क्या है, फाइन पेनल्टी तो हमेशा ही क्या होती है, डिडक्शन not अलाउड। तो क्या कहते हैं जी, fine and penalties are not deductible for tax purpose. Not deductible, कभी डिडक्ट होना ही नहीं है। हमने तो यहां तक आते आते डिडक्ट किया हुआ है, पीएनएल में रिकॉर्ड किया तो पेबल आया ना, ठीक है। टैक्स वाले क्या कहते हैं, सॉरी इसको क्या कर दें, तो फाइन एक्सपेंस लिख लूं, सिर्फ फाइन एंड पेनल्टी पूरा लिखना चाहिए था। फाइन एक्सपेंस ये क्या है, deduction not allowed, deduction not allowed. और ये क्या हुआ करता है जी, ये एक परमानेंट डिफरेंस हुआ करता है। कितना है जी, उनतीस का ये ऐड करवा दिया हमने टैक्स वालों ने, ठीक है। अब फाइन पेएबल कितना है हमारी किताबों में आ रहा, उनतीस का। टैक्स वाले कह रहे हैं हमने कभी भी अलाउ नहीं करना, तो अगर हमने यहां पर जीरो लिख दिया तो यहां पर क्या आ जाएगा, टीडी। ये टीडी नहीं है, ये तो पीडी है। तो यहां पर आकर खतरा, रुकिए, ये निशान लग जाता है परमानेंट डिफरेंस पे आके ना ये निशान, क्योंकि दिमाग क्या कह रहा होता है, दिमाग कह रहा होता है यार जीरो लिखो, दिमाग क्या कह रहा होता है, जीरो लिखो, क्योंकि कोई कोई टैक्स कॉन्सिक्वेंस ही नहीं है। तो हम उसे कहते हैं ओ भाईजान, मेहरबान, कदरदान, ये वर्किंग ही टेम्परेरी डिफरेंसेस की है, जिससे डेफर्ड टैक्स लायबिलिटी एसेट निकालना है। इस डिफरेंस के कॉलम में सिर्फ टेम्परेरी डिफरेंसेस आते हैं, तो हम क्या कर लेंगे, इसको जबरदस्ती 29 करेंगे ताकि यहाँ पर जीरो आए। ठीक है, अब इनके साथ तो नहीं लिखना टैक्सेबल या डिडक्टेबल, डिफरेंस ही कोई नहीं है। ये जीरोस के साथ तो कुछ नहीं लिखना ना, कुछ रह तो नहीं गया। ओ वाह वाह, point number 10, deferred tax balance opening में जीरो है, मुबारक, और टैक्स रेट है 30%, तो टैक्स रेट 30%, टैक्स रेट 30%। लो भाई फटाफट जवाब दसो,
Two ninety eight.
298, इसका टोटल क्या बनता है? ये डिडक्टेबल, ये डिडक्टेबल दोनों ऐड कर लो, माइनस कर लो टैक्सेबल। 8 क्या है टैक्सेबल, और बोलो, और इस पर 30% लगाओ इकट्ठा ही,
Two point four.
2.4 की डेफर्ड टैक्स लायबल। और अगर वो रिक्वायरमेंट कह दे हर एक का अलग अलग बताओ, तो फिर हर एक के अलग अलग रेट लगाना पड़ेगा हमें उस सूरत में। ठीक है जी, वर्किंग नंबर नहीं, करंट और डेफर्ड निकालना है, रिक्वायरमेंट ही चल रही है फिर। Deferred tax liability slash asset. अब क्लोजिंग में लायबिलिटी है तो ओपनिंग में जीरो है, चाहे आप इस तरफ लिख लें, ज़रा आसानी हो जाती है, ठीक है, वरना उधर भी लिख लें, जीरो ही लिखना है। अब कौन सा साल है जी, 18 का, तो यकम जनवरी 18 पर उसने ब्रॉड डाउन कितना बताया है, जीरो। 31 दिसंबर 18 पर हमने कैरी डाउन कितना निकाला है, ये रिक्वायरमेंट ही है 2.4, और बैलेंसिंग फिगर निकलेगी इस लेजर से डेफर्ड टैक्स एक्सपेंस की, तो डेफर्ड टैक्स, छोटा सा सवाल था आज, बस यही करना है, ज़्यादा नहीं काम करते आज, ठीक है ना।
Two point four.
इसकी एंट्री, इसका आंसर बताओ, 26 पॉइंट, ये आ गया जी current tax expense debit, current tax payable credit, और ये deferred tax liability credit, deferred tax expense debit, deferred tax liability, ये 89.4, कोई नहीं माफ़ कर दो भाई को, 89.4, C T E debit, C T P credit, और ये D T E debit, D T L slash A credit.
Eighty nine point eighty nine point four.
ठीक है जी, 5 मिनट तो ऊपर हो गए। अच्छा वैसे आपको मैं दिखा दूं चैप्टर, ये एथिक्स का चैप्टर देखा आपने? बात सुनिए, ए, सिर्फ ये सुनते जाएं कि ये सफ़ायर का नाम आपने सुना होगा, सफ़ायर का नाम सफ़ायर टेक्सटाइल, ठीक है जी। तो ये सफ़ायर वालों के पास बहुत सारे लोग जो हैं वो काम करते हैं, जैसे उनका एक सीईओ होगा, ठीक है जी, और उसके नीचे फिर एक उनका डायरेक्टर फाइनेंस है, ज़्यादा ही हो जाएगा, सीएफओ, उसके नीचे फिर फाइनेंस मैनेजर और एक अकाउंट्स मैनेजर है। उसके बाद फिर इनके नीचे कुछ एग्जीक्यूटिव्स होते हैं, इसके नीचे दो रख लें, जगह कम है हमारे पास, बिठाने की जगह नहीं। एग्जीक्यूटिव्स और अकाउंट्स मैनेजर के नीचे तीन एग्जीक्यूटिव्स हैं, पता नहीं इसको क्या मौत पड़ गई है। ऐसे ही मैंने एक ऑर्गेनोग्राम सा बनाया। अच्छा जी, अब सीएफओ साहब जो हैं वो एफसीए हैं, ये मैनेजर फाइनेंस जो हैं ये एसीए हैं, और ये अकाउंट्स मैनेजर भी बड़े पुराने हमारे पास रहते हैं, आ रहे हैं, ये भी एफसीए हैं। उसके बाद ये नया हमने एक चार्टर्ड अकाउंटेंट इन ट्रेनिंग पे रख लिया, इसको भी इंशाल्लाह फिर प्रमोट कर देंगे, ठीक है, इसको एएम वगैरह बना लेंगे, चलो इसको रहने देते हैं। अब इस भाई साहब ने एमबीए किया हुआ है, इन्होंने बीबीए किया हुआ है, इन्होंने एमकॉम किया हुआ है, इन्होंने बीकॉम किया हुआ है, इन्होंने सिंपल बीए किया हुआ है। अब जो एथिक्स मैं आपको अब पढ़ाऊंगा वो एथिक्स आपके लगेंगे मिस्टर सीएफओ पे, मिस्टर फाइनेंस मैनेजर पे और मिस्टर अकाउंट्स मैनेजर पे। और इनको कहा जाता है चार्टर्ड अकाउंटेंट से इन बिजनेस। क्या कहा जाता है जी? ऑर्गेनाइजेशन के अंदर है। और जो मैंने एथिक्स पढ़ाने हैं, एथिक्स FAR 2 में आपको इंशाल्लाह कल से वो एथिक्स लगेंगे इन पर, ठीक है जी। अच्छा, इनका ऑडिट करती है पीडब्ल्यूसी। पीडब्ल्यूसी को कहा जाता है जी एक्सटर्नल ऑडिटर, ठीक है। ये जो एक्सटर्नल ऑडिटर होता है इसके भी कुछ एथिक्स होते हैं, वो एथिक्स आप ऑडिट की क्लास के अंदर पढ़ेंगे, उसका हमारे से कोई लेना देना नहीं है, ठीक है, सही है ना। तो ये आपको बताना था कि हमारे जो FAR 2 के अंदर एथिक्स है, सवाल भी इसमें से आता है, वो एथिक्स किन पर लग रहे होते हैं। इनको कहा जाता है चार्टर्ड अकाउंटेंट इन प्रैक्टिस। ये ऑडिट फर्म जो है पीडब्ल्यूसी, इसमें चार्टर्ड अकाउंटेंट, चार्टर्ड अकाउंटेंट फर्म है ना ये, तो ये चार्टर्ड अकाउंटेंट्स इन प्रैक्टिस होते हैं, ये चार्टर्ड अकाउंटेंट्स इन बिजनेस है, ठीक है। अब इनके ऊपर जो एथिक्स लगते हैं वो हमने FAR 2 के अंदर पढ़ने हैं। ये वाले एथिक्स आपको ऑडिट के साथ करा जिंदगी रही तो कल होगी मुलाकात, यही सवाल दोबारा कीजिएगा। अल्लाह हाफिज़।